हेलो फ्रेंड्स बेलकम बैक टू माई चैनल फ्रेंड्स कैसे हो आप सब उम्मिद करती हूँ आप सब बढ़िये से ही होंगे फ्रेंड्स आपके रोज के मुश्किल काम को असान बनाने के लिए मैं आपके लिए कुछ टिप्स ट्रिक और आइडिया लेके आई हूँ उम्मिद करती हूँ आपको बहुत ही जाद अपसान दाएंगे तो चलिए फ्रेंड्स देन लगाते हुए देख लेते हैं कि आज का पहला टिप क्या है देखे मैंने यहाँ पर प्रेस ली हुई है हम प्रेस को यूज करने के बाद इसको ऐसे ही कही भी रख देते हैं जिससे क्या होता है कि इसके तार बहुत जल्दी खराब हो जाती है और फिर एकदम से गंदी भी हो जाती है तो इसके लिए मैं बहुत बड़ी टिप लेके आई हूँ देखिए सबसे पहले क्या करना है कि प्रेस की बाइर को इस तरह से फोल्ड कर लेना है अगर हमारी प्रेस की बाइर ऐसे ही नीचे पड़ी रहती है तो वो एकदम से गंदी हो जाती है और फिर वो देखने में भी अच्छी नहीं लगती तो हमेशा यूज करने के बाद अपने प्रेस की बाइर को इस तरह से फोल्ड करके रखें ये देखिए मैंने एक रोल ले लिया है ये टेप का रोल है जब हमारी टेप खाली हो जाती है तो हम क्या करते हैं कि इस रोल को ऐसे ही फैंक देते हैं लेकिन देखिए हम बड़े अच्छी तरीके से इसमें press की बायर को इकठा करके रख सकते हैं. अगर press की wire यहां बहां पड़ी रेती है तो space भी ज़ादा घेती है, लेकिन इस तरीके से देखे थोड़ी सी जगा में बड़े असान तरीके से आ गई है. आप हमेशा जब भी अपनी प्रेस को यूज़ करें तो ठंडा होने के बाद क्या करें कि इस तरह से इसकी बाइर को इकठा करें और फिर एक रोल में डाल के रख लें अगर टीप थोड़ी भी पसांद आई हो तो लाइक जरूर करें चलिए देख लेते हैं कि अगला ट्रिक क्या है देखे मैंने यहाँ पर नेल कटर लिये हुआ है हम जब भी नाखुन काटते हैं या तो एक जगा में बैठ कर काटना पड़ते हैं या फिर बाहर जाना पड़ता है लेकिन मैं एक बहुत बड़ी ट्रिक लेके आई ही जिससे आप कहीं भी अपने नाखुन खड़े होकर या कहीं भी बैठ कर काट सकते हैं आपको बिल्कुल भी बाहर नहीं जाना पड़ेगा और नहीं एक जगा पे बैठना पड़ेगा तो इसके लिए आपने क्या करना है कि इस तरह की एक टेप ले लेनी है और देखिए इस तरीके से बाहर वाली साइड में इस टेप को हमने लगा लेना है देखिए नेल कटर की बाहर वाली साइड में हमने टेप को इस तरह से लगाना है और दोनों साइड में लगाना है देखिए एक साइड तो टेप लग चुकी है अब क्या करना है कि दूसरी साइड भी इसी तरह से हमने टेप को लगा लेना है कहीं बार बच्चे बिस्तर पर बैठकर या सोफा पर बैठकर या कहीं भी बैठकर नाखुन काटने लग जाते हैं और क्या होता है कि नाखुन नीचे गिर जाते हैं लेकिन इस तरीके से बच्चे कहीं भी बैटकर नाखुन काटने बिल्कुल भी नीचे नहीं गिरेंगे तो देखिए इस तरह से दोनों साइड में हमने नेल कटर पर टेप को लगा लेना है तो देखिए नाखुन काटने की भी टेंसन खतम, कहीं भी नाखुन काटें बिल्कुल भी नीचे नहीं गिरेंगे ये देखिए नेल कटर पूरा पैक हो गया है, अब देखिए मैं आपको अपने ही नाखुन काट कर बताती हूँ अब बच्चे भी बड़े आराम से अपने नाखुन कहीं भी बैठ कर काट सकते हैं देखिए मैंने अपने नाखुन को काट लिया है और आप देख सकते हो के बिस्तर पर एक भी नाखुन नीचे नहीं गिरा है नाखुन नेल कटर के अंदर है आपने क्या करना है कि नेल कटर को डश्ट बीन के अंदर जाड लेना है तांके नाखुन बाहर निकल जाए चलिए देख लेते हैं कि अगला आइडिया क्या है देखे मैंने आपे मक्का के छिलके ले लिए हैं देखिए सबसे पहले क्या करना है कि पत्तों को एक दूसरे के अंदर से निकाल लेना है बड़ी ही असानी से निकल जाएंगे और फिर देखिए हमने क्या करना है कि एक पत्ते के हमने दो या तीन पीस कर लेने हैं देखिए इस तरीके से, अगर पत्ता बड़ा है तो आपने तीन पीस कर लेने हैं, अगर छोटा है तो दो ही पीस रखने हैं, और जो बेकार पत्ते हैं उन्हें निकाल कर बाहर कर देना है, फिर इसके बाद क्या करना है कि तीन पत्ते एक साथ पकड़ने हैं, देखिए इस त गूंथ लेना है तो देखिए मैं इनको जिस तरीके से गूंथ रही हूँ आपने भी उसी तरीके से इनको गूंथ लेना है और एक लंबी सी चोटी बना कर तयार कर लेनी है देखिए गूंथने के बाद जहां पे कम पर जाए आपने क्या करना है कि तीन पत्ते लेने हैं और इसी तरीके से इनको जोड़ लेना है पत्ते को थोड़ा बाहर निकालके जोड़ना है तांके ये अच्छे से जुड़ पाए जोड़ने के बाद ये जो पत्ते बाहर निकल जाएंगे आपको टैंसल लेनी की कोई बात नहीं है इनको कैसे ठी करना है मैं आपको बताऊंगी तो इसी तरीके से आपने लंबी चोटी बना लेनी है जहां पर आपको लगे कि पत्ते जोइंट करने हैं आपने पत्तों को जोइंट करते जाना है और फिर चोटी को बना के तयार कर लेना है तो देखे मैंने इस तरीके से चोट्टी को बना कर तयार कर लिया है तो देखे जॉइंट करने के बाद जो हिस्से बाहर निकले हैं उनको हमने ठीक ऐसे करना है मैं आपको बताती हूँ आपने एक पत्ता ले लेना है और देखे इसको थोड़ा सा काट लेना है तो देखे इसी पत्ते से हमने इसको अच्छे से लपेट लेना है बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा कि ये बाहर निकला था अच्छे से इसको अजेस्ट करके लपेट लेना है और फिर एक टाइट गांठ लगा लेनी है इसी तरीके से आपने जितने भी हिस्से बाहर निकले हैं सब को ठीक कर लेना है तो देखिए जितने भी पत्ते बाहर निकले हैं आपने पहले थोड़ा सा काटना है और फिर एक पत्ते की साहिता से इनको अच्छे से जोड लेना है तो देखिए मैंने सभी को तयार कर लिया है एक नीचे रखा है तांके आपको बता सकूँ कि आप यहाँ पे धाग़े का इस्तेमाल भी कर सकते हो आप चाहें तो पत्ते की जगा पे धाग़ा भी लगा सकते हो तो देखिए इस तरीके से आपने एक लंबी चोटी बना कर तयार कर लेनी है आपके पास जितने पत्ते हैं आपने सब की इस तरह से चोटी बना लेनी है मेरे पास थोड़े ही पत्ते थे तो चोटी बहुत चोटी बनी है लेकिन इसका जो बनकर तयार होगा आपको बहुत ज़्यादा पसांद आएगा तो देखिए सबसे पहले हमने cloth clip को निकाल लेना है और फिर इस तरीके से हमने यहां से इसको अच्छे से tight कर लेना है देखिए इस तरीके से और फिर अंदर की तरफ इसको मोड लेना है यह देखिए इस तरह से हमने इसको लपेटते जाना है और फिर धागगा सुई लेने है, सुई आपने यहाँ पर बड़ी लेनी है और धागगा भी थोड़ा मोटा ही लेना है तांके यह अच्छे से सिल सके और देखिए इस तरीके से हमने इसको सिलना सुरू करना है अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो अपनी फैमली और दोस्तों से सेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें फ्रेंड्स आप कहां कहां और किस जगा से मेरी वीडियो देखते हो प्लीज कमेंट करके मुझे बताया करें तांके मैं भी जान पाऊं कि मेरी वीडियो कहां कहां और देश के किस-किस कोने में देखी जाती है आपने एक बात ध्यान रखनी है कि इसको टाइट से बनाना है तांकि यह खुरना पाए देखिए मैं इसे कितना मुझबूत बनाकर तयार कर रही हूँ तांकि ये बिल्कुल भी निकले न अगर इसे धीला बनाएंगे तो ये देखने में भी अच्छा नहीं लगेगा और बहुत जल्दे निकल कर खराब हो जाएगा इसलिए कोशिस करें कि आपने इसको कसक ही बनाना है तांकि ये अच्छे से मुझबूत बन पाए मैंने यहाँ पर भाइट धागे का इस्तेमाल किये हुआ है अगर आप चाहें तो यहाँ पर कलरफूर धागे का इस्तेमाल भी कर सकते हो तो देखिए इस तरीके से हमने इसको मुझबूत करते हुए सिलाई करते जाना है ये छोटा सा बनेगा लेकिन बहुती काम का बनेगा देखिए बीच में अगर धागा खत्म हो जाए तो आपने क्या करना है कि धागे को काट लेना है और फिर सुई में धागा डाल कर इस तरीके से बहां पर जोइंट कर लेना है इस तरीके से जोइंट करने से धागा मुझबूत बना रहेगा गांट लगाने के बाद जो धागा बाहर निकला है उसको इस तरीके से अंदर की तरफ अच्छे से कर लेना है और फिर उसी तरीके से इसे सिलना सुरू कर देना है मेरे पास हरे पत्ते थे तो मैंने हरे पत्तों का यूज किया है अगर आप चाहें तो यहाँ पर सूखे पत्नों का यूज भी कर सकते हैं उसे भी यह देखने में बहुत बढ़िया लगेगा तो देखिए मेरे पास थोड़े ही पत्ते थे और चोटी भी छोटी बनी थी तो यह मेरा बनकर तयार है आप क्या करना है कि देखिए लाश्ट में इसको अच्छे से गांट लगा लेनी है तांकि यह निकलेना अगर आपके पास ज़्यादा पत्ते हैं तो आपने क्या करना है कि चोटी को बड़ा बना लेना है तो आप इस तरीके से इसका डोर मैट भी बना कर तयार कर सकते हो तो देखिए मैंने इसे बना कर तयार कर लिया है ये बिल्कुल छोटा सा बना है चलिए बताती हूं कि इसका यूज हमने कैसे और कहां करना है ये देखिए ये छोटा सा ही बना है लेकिन देखने में कितना अच्छा लग रहा है चलिए देख लेते हैं इसके यूज देखिए जब हम अपने घर में चाई बनाते हैं तो चाई की प्याली को इस पर इस तरीके से रख सकते हैं देखिए देखने में भी कितनी अच्छी लग रही है इस तरीके से पानी का गिलास भी रख सकते हैं अगर आपको वीडियो थोड़ी पसांद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें